देखे, कोश्यरबन 19 में, एक तो दो तीन छोटी छोटी बाते मज़े आपको बता दी है, मेन, कि जैसे हमको अरेंज करना होता है, जब भी मैं वर्ड बोलूंगा अरेंज, अगर मैं अरेंज वर्ड बोलना हूँ, तो जितनी चीजों का भी अरेंजमेंट बोलना हूँ, मालो मैं बोलना हूँ, चार को अरेंज कर दो, तो इसका मतलब है मैं कह रहा हूँ, फोर का फैक्टोरियल कर दो, ठीक है जी, फोर का क्या कर देंगे हम, फैक्टोरियल, और अगर repetition है तो हमेशा repetition से divide कर देंगे ओके और अगर मैं बोलता हूँ select करो तो select करने का मतलब होता है कि मैं आप से कह रहा हूँ NCR का use करो शुरू से ही समझा रहा हूँ सूजल शुरूआती तो हुई है पहली लाइन ही लिखी है सूजल कह रहा है वापस समझा दो जुबारा से पहली लाइन लिखी है इसे वापस कैसे समझाओ इससे पहले तो माइक की बात बता रहा था मैं ठीक है जब भी बोला जाए arrange तो जितनी चीजों का भी हम arrange बोल रहे हैं जितनी चीजों का भी हम arrange बोल रहे हैं हम क्या करेंगे? उतने काई factorial कर देंगे और अगर repetition है तो हमेशा divide करेंगे उसके factorial से जब भी select बोला जाएगा तो आप करेंगे NCR NCR का मतलब होता है कि total कितने चीजे हैं और उसमें से हमें कितनी select करनी है ठीक है? Is that okay? हाँ जी बताईए आयश पता नहीं बेटा हो सकता है मैंने ध्यान नहीं दिया कोई problem इसमें बताओ? ये बात समय में आ गई सबको तो arrange मतलब उतने का ही factorial और select मतलब NCR बस ये यूज करना है अब देखें ध्यान से सुनो हमारे पास 52 playing cards है और इन में से हमें 4 cards choose करने है choose करने हैं या select करने हैं एक ही बात है ठीक है choose या select एक ही बात मानी जाएगी अब ये कहते हैं कि 4 card same suit के होने चाहिए आप ये देखे कि first part को जब हम करेंगे तो 4 card same suit के होने चाहिए तो option क्या क्या है चारो के चारो card आपके कौन से हो या तो चारो के चारो card आपके स्पेड हो या जब भी या बोलेंगे जब भी या बोलेंगे प्लस आएगा या चारो के चारो card आपके club हो या चारो के चारो card आपके क्या हो heart हो या चारों के चार कार्ड आपके क्या होने चाहिए? डायमंडो ठीक है जी? स्पेड, कार्ड, क्लब और डायमंड बिलकुल अब देखो आपको चारों कार्ड स्पेड चाहिए तो स्पेड टोटल कितने होते हैं? थर्टीन होते हैं और इन में से चार आपको चाहिए स्पेड तो आपने चार स्पेड ले लिए या आपने लिए होंगे तेहरे क्लब में से चार क्लब या आपने लिए होंगे तेहरे हार्ट में से चार हार्ट या आपने लिये होंगे तेहरे डायमंड में से चार डायमंड अगर आपने चार स्पेड लिये होंगे तब भी सेम आई होंगे अगर चार क्लब लिये होंगे तब भी सेम आई होंगे चार हाट लिये होंगे तब भी सेम और चार डायमंड लिये होंगे तब भी same आई होंगे Is this clear or not? बताओ First part तो हम यह कह सकते हैं कि हुआ क्या क्या होगा हुआ यह होगा कि या तो चारो स्पेड आई होंगे या चारो क्लब आई होंगे या चारो हार्ट आई होंगे या चारो डायमंड आई होंगे और अगर चारो स्पेड आए होंगे, तो चारो के चारो सेम, चारो कलब आए होंगे, चारो के चारो सेम, चारो हार्ट आए होंगे, तो चारो सेम सूट के, चारो डायमंड आए होंगे, तो चारो सेम सूट के Is that okay? कि 4 के 4 कार अलाग अलाग सूट के होने Ăस् चाहिए तो इसका मतलिक एक तो होना चाहिए, क्लब में testing अज़िए ये समझ में नहीं आईएगी ऐसे नहीं अभी बताते, आपको देखो, चारो difference root के होने चाहिए, तो इसका मतलब एक तो होना चाहिए club में से, and, and होगा, देखो, and, एक होना चाहिए speed में से, and, एक होना चाहिए heart में से, and, एक होना चाहिए आपका diamond में से, ठीक है, अब एक आपको club में से चाहिए, club के total कितने होते है, 13, और उसमें से कितने चाहिए आपको, एक, and, एक होना चाहिए आपका speed, तो आपने 13 में से लिया, एक speed, and, 13 heart में से, एक लिया आपने heart, and, 13 diamond में से, एक लिया हमने diamond, बात सभी में आई के ने आई? झाल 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 टिफरेंट सूट वाला एक बाफ फिस्वरादो लाइट चली गए थी, बहुत बढ़ी आई, ये भी अब ध्यान दगना पड़ेगा हमें, कि किसके लाइट आ रही है, किसकी जा रही है, कोई ने, देखेंजी, डिफरेंट सूट वाले में बात यह हुई, कि अगर आपको चा एक किलब चाहिए, टोटल किलब कितने होते हैं, थर्टीन, थर्टीन में से एक निकाल लिया हमने किलब, एक निकाल लिया सपेड, और एक हो गया हार्ट और एक हो गया डाइमड, Is it done? बताईए जी अब देखें next आता है कि 4 के 4 face card होने चाहिए बिल्कुल बहुत बढ़ी आदेन देखो 4 के 4 face card face card कौन-कौन से होते हैं जिन पर face बना रहता है तो वो होते हैं आपका एक तो J होता है एक Q होता है और एक आपका K होता है देखो picture card और face card में difference है जो A होता है जो A होता है वो आपका picture card होता है face card नहीं होता तो face जिन पर बना होता है वो J, Q और Q होते हैं और हर 4 आपके पास J होते हैं 4 आपके पास Q होते हैं 4 आपके पास King होते हैं टोटल मिलाकर 12 होते हैं और आपको कितने चाहिए इन 12 में से 4 चाहिए और आगए आपके 4 के 4 फेस कार्ड बारा फेस में से अगर 4 निकालोगे उन 12 में से अगर 4 निकालोगे तो definitely वो आपके फेस कार्ड ही आएंगे क्या ये बात सबकी समझ में आई क्या सुथे क्या सो, आपके 7 आपने कार्यव आपके प्याईषर्णा एंभников, अरते हैं, क号ब बाप के खीक चे ये लिगा बात्क चाहिए झा essa बाम टिसना खेसिग थुष्च कार्ड अबहर भर आपके जो एंगर निकालोगे leash k automation ग community चाहिएवे अएवर वेरी गुड, वेरी गुड, अच्छा जी, नेच देखो, अब आपको दो रेड चाहिए और दो बलेच चाहिए, ट्राइ करो, आंग सा देखना चाहता हूं, तुम लोग क्या सोच रहों? कर दो में उतरा हूं, तुम देखना चाहिएल चाहिएलोगं कर दा हूं, अब का रता जा हूं, आ जा हुआंक भी क्ला चाहिए ऩर Acts, व सेंदेखना हूं, यि दूम धियाओा, आंग सा पदाएर आपको दूड, आंगाण भास कर चाहिएलोगा, उसे घपको कर रहल dewा हूं खा झाल झाल आज बोलो बिटा तुम ठीक है मैं चेक कर रहूं सबके प्राइब लेक्ट मी चेक क्या क्या करा सबने यस वन बाइवन देखते हैं अनुश्का वेरी गूद रुदाज पाथ तेजस्वनी नो प्लस अली नहीं नहीं तेजस्वनी ऐसे तो दो रेड नहीं आए आपके आपके चार रेड या चार बलैक आ गए तेजस्वनी करेक्ट करो अमिशी सही है, मिशितर सही है, कावे सही है, शोबित 13, यह 13 राइड होते हैं क्या, 13 राइड नहीं होते हैं, 26 राइड होते हैं, अंश गौर्ड, ठीक है, solve भी कर दिया, उल्जा सही है, आजयन ओके, लक्षय गलत, प्रग्रती सही, कोशल, उल्टा कर दिया तुमने, लक्ष कावे क्या लिखाए, 33, 25 का, no, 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 रेखो, राइड होते हैं, 26, आपको कितने चाहिए, 2, निकाल लिए, end लिखा हुआ है, end करो, ठीक है, ब्लेक चाहिए, ब्लेक कितने होते हैं, 26, कितने चाहिए, 2, निकाल लो, question खात्म, झाल अच्छा, ओके, फिफ्ट का बता जिया था, चलो, नेक्स जेखो, सेम कलर के होने चाहिए, अब देखो, कलर कौन-कौन से पॉसिबल है, या तो कलर रेड हो सकता है, या या वर्ड आ रहा है, या कलर कौन सा हो सकता है, ब्लेक, अब जेड लेने आपको 4, तो जेड कितने होते हैं, 26, इसमें से कितने निकाल लिए, 4, या ब्लेक कितने होते हैं, 26, इसमें से कितने निकाल लिए हमने, 4, खतम बात. झाल झाल सर ये टोटल आर्ट नहीं हो गए? नहीं, शोवित आर्ट नहीं हो गए. इसके आगे सॉल करना है? सॉल करना है सिखाया था. फोर तो लिखा ही नहीं है. अच्छा लक्षे ये क्या लिखा है भी? सबसे पहली लेन क्या लिखिवी है? फोर कार्ट्स. यहां देखो, क्या लिख red होंगे ya यह plus का मतलब होता है ya ठीक है? ya word होता है जब ya होता है तो plus और यह जो multiply है इसका मतलब होता है end आप देखो 2 end 2, तो यह हो गए 4 multiply में मतलब वो आपके एक साथ, और plus का मतलब होता है ya झाल done, ठीक है जी? यह वाला question हो गया सकता? ओके यह question बहुत बहुत बढ़िया रहा तुमारे लिए, सबके लिए लेखो जी, next question सुनो कि जैसे तुम 11 में admission लेने के लिए जाते हो, नहीं आंसे NCR में निछोड़ोगे, sol करोगे, भै, NCR को sol कर लिया करो, प्लीज, मैं sol नहीं कर रहा हूं, ठीक है, क्योंकि आज मेरे pen में थोड़ा issue है, इसलिए में calculations में ज्यादा नहीं जाओंगा, थोड़ा कम-कम लिख तो मैंने सिखा है, last class में भी 2-3 class से सीख चुके हो तो, यहां देखो, next question है हमाई पास, ओहो, यह रहा, कि अब आप 11 में, safe mode कहां लिख रहा है, मुझे पता भी नहीं चल्ला, कहां safe mode, मुझे नहीं पता चल्ला, कहां पर safe mode है यह, चलो खेर बार में देखेंगे, देखो, सुनो, सुनो, नहीं, लक्षे दिहान से सुनो, देखो, आप गए admission लेने, school में, school वालों ने आप से कहा कि ऐसा है, हमाई पास 9 course है, 9 course का मतलब है 9 subject, यह करेंगे आप से बार में पूछ कर लेते हैं, तो वो कहते हैं कि 9 course हैं, दो specific हैं, specific जैसे मैंने बोला कि माल लीजे कि English और उन्होंने कहा math, वो यह लिए English और math तो सब को ही लेना है, बाकी बचे 7 course, ठीक है जी, तो 2 तो लेने ही लेने हैं सब को, English और math तो सब लेंगे, बाकी बचे कितने 7, अब आपको 5 course क करने हैं, total, तो यह 2 हैं, compulsory, तो इन 2 के 2 को तो आपको लेना ही लेना है, show it, and, अब बाकी 7 में से आपको कितने लेने पढ़ेंगे, बताओ, बाकी 7 में से कितने लोग है आप, आपको total 5 चाहिए, good Amishi, अदो आप ले चुके हो, तो आपके पास कितने की choice बची, सिर्फ 3 की, 7 C 3 और, दिख रहा है कुछ, कुछ दिख रहा है नहीं, अब दिखेंगे, आपके, समझ में आया, 2 C 2 क्यों, दो कंपल सरी है, वो तो लेने ही लेने है, क्यों आपके लोग्स है आपके लोग्स के लोगी, दो अखके होगाई। एлगा ए?", एक जगे जाला डार हो गया, 35 can be answer, जी, जी, बिल्कुल. अगर सिर्फ 7C3 लिखेंगे तो चलेगा, क्योंकि 2C2 तो 1 ही होगा, मिशिता बहुत बहुत अच्छी बार, बट वो after calculation है. ठीक है, लेकिन आपको एक बार 2C2 शो करना पड़ेगा. हाँ, जी, देखो, सुनो ध्यान से, next. अच्छा, ये बताओ, सच में. हाँ, जी, अच्छा, बार, प्याँ, भुद्यान से. देखे, situation कुछ ऐसी है कि तीन ववल और दो कॉंसोनेंट के तीन तो ववल और दो कॉंसोनेंट वाले हमें words बनाने हैं ठीक है अंश वहाँ भी शो कर सकते थे आज तुमने वह बात बोली है यह भी हम बताएंगे तुम्हे तुम वहाँ भी शो कर सकते हो ठीक है लेकिन box method एक अलग अलग approach होती है जब आप C का यूज करते हो तो आपको सारे C शो करने चाहिए ठीक है अमीशी कोशिश बहुत बहुत अच्छी है बट अभी देखेगा आपको अच्छा लगेगा सुनके कुछ देखो भी आपको words बनाने तीन वाविल वाले अनुष्का बहुत बढ़िया विटा दो कॉंसोनेंट वाले और आपके पास में word है involute आप देखो वाविल कितने हैं वाविल आपके पास एक I है एक O है एक U है और एक E है चाहल तो वाविल है और कॉंसोनेंट कौन कौन है ओके शिवाम कौंसोनेंट हमारे पास है N V N V L और T चाहर वाविल चाहर कौंसोनेंट तो चाहर वाविल में से तीन वाविल लिये एंड चाहर कौंसोनेंट में से दो कॉंसोनेंट लिए एंड उनको अरेंज कर दिया जिस्से की words बन जाएं words बनाने के लिए हमने उनको अरेंज कर दिया क्या है ये बात सोजय में आई ठीक है बनाने के लिए जाएं बिल्कुल, देखे, 5 factorial क्यों करा, मेरे लाल, आप देखो, आप ने 3 letter लिये, suppose example है ये, एक, T, C और A, आपके पास ये 3 letters है, आप अगर इनने word बनाने हैं, तो word बनाने में TCA एक अलग word है, CAT एक अलग word है, ठीक है जी, और ACT एक अलग word है, है या नहीं, तो इनको arrange करना पड़ता है, वर्ड सेलेक्ट करने के बाद, आप दोको word letter तो ये 3 ही है, लेकिन word बनाने के लिए आपको ये, word बनाने के लिए हमें arrange करना पड़ेगा, आ गया समझ में, तो word मतलब arrangement, numbers मतलब arrangement, ठीक है, बात सरी में आ गई, तो उनकी position को इधर दर करने से फरक्ट पड़ता है, कोई बच्चा P से question नहीं करेगा, कोई बच्चा P से question नहीं करेगा, P की approach long run में बहुत-बहुत harmful होगी, जी विटा, बहुत बढ़िया, नेक्स्ट देखें, देखो एक बार बताओ सब लोग, क्या ये समझ में आ रहे हैं और नहीं आ रहें, सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ये या वाले केस हैं, लास्ट क्लास में कोई बच्चा मुझे से पूछ रहा था और आज भी हमने स्टार्टिंग करी है, कि हमारे पास चार गर्स हैं, साथ बॉइज हैं, ठीक है, और पांच मेंबर की एक कमेटी बनानी है, कहते हैं, उसमें कोई गर्ल gefार्ण नी होनी जाये, अब अगर हम फर्स्ट केस की बात करें, कि हम करकेरा में लिए पेंबर करनेने बितों है इन्होंने जेंडर बायोष्ड क्यूश्चन बनाये हैं, बट वोटेवरत तो कोई girl नहीं होनी चाहिए, means girl होनी चाहिए, आपके पास 0, और boys आपको select करने पड़ेंगे 5, आप no boy वाला कैसे कर लोगे बिटा, चाहिए, चाहिए, तो पांच मेंबर कहां से लाओगे, आप करने को तो तो यार, अच्छी बात है, but problem जो है, question में है, अब girls 4 available हैं, तो पांच की committee कैसे बनेगी, बहुत बढ़े, कोई बात नहीं, whatever, अब देखो, आपके पास 4 girls हैं, तो आपने girls select करी 0, and, साथ boys में से boys select करे 5, question खत्रम, आज यान तुम्हें कूट देंगे ये, तुम्हें पता है, अच्छा, एक बात और थी बच्चो, झाल, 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 देखो एक बात और भी है यहाँ पर, कि यह जो C0 वाली बात थी, हम इसे लिखते या ना लिखते, कोई फ्रक्ट निपर था, बट आप लोग इसे लिखने की habit बनाओ, अभी अंश पूछ रहे थे, मिशिता पूछ रहे थे, तो वही बात है, अब यह कह रहे हैं, at least एक होना चाहिए, तुझे को, एक बॉइ हो, या, दो बॉइस ले सकते हो, या, तीन बॉइस ले सकते हो, या, चार बॉइस ले सकते हो, ओ, अभी रुको भी, इसमें एक चीज का ध्यान दखना है, अब देखो, एक बॉइस अगर हम लेंगे, तो गर्ल्स कितनी लेने पड़ेंगे, चार गर्ल्स चाहिएंगे, अगर दो बॉइस हम यहाँ पर मेंबर्स ले रहे हैं, तो टोटल पांच मेंबर्स के लिए तीन गर्ल्स हमें मेंबर्स लेने पड़ेंगे, तीन बॉइस है तो दो गर्ल्स मेंबर्स ही है, चार बॉइस है तो एक गर्ल्स चाहिए, और इन्होंने बोला है कि एक बॉइस पांच हो जाएंगे, तो गर्ल्स कम हो जाएंगे, तो अब बताओ, क्या य उनने select कर ली and साथ boys में से साथ boys में से एक boy select कर लिया ठीक चार girls में से तीन girls select कर ली and show it very good बिटा और साथ में से दो boys हमने select कर लिये चार में से दो and साथ में से तीन चार में से एक and साथ में से चार बफ़ अ लुब है कर लो एक रखना संग करें आप हमाया, वह बढ आप हमेंगा कर दो आप हमी डिज़ू नेक्स्ट थर्ड पार्ट अट लीस्ट तीन गर्ष अट लीस्ट तीन गर्ष की बात हो रही है तो कम से कम तीन गर्ष होनी चाहिए तो तीन गर्ष हो सकती है या चार गर्स भी हो सकती है या कुछ और भी हो सकता है अगर हम चार गर्स सेलेक्ट करेंगे तो फिर बोई एक ही होगा बिल्कुल बच्ची मुझे मैसेज कर दीजीगा मैं आपको सेंड कर दूँगा हाज ही बोई सेलेक्ट करो हाजी हो गया ये हाजी हो गया ये हाजी हो गया ये हाजी ह powerless ही बोई आपको सेGO का आपको mcq test कर लेंगे इसका चलो जी next टेकते हैं ओ ये रेंगरो भी लीजे first question करो जल्दी से first question attempt करो सभी लोग अब WhatsApp टे send करो मैं चेक करता हूं तुमारा अजय कर दो अजय कर दो अजय कर दो तुमारा अजय अजय झाल झाल शोबित ओके तेंड वास्टी नाट शोबित कुछ गल्ती है 63 साही नहीं लगादा तुमारा चेक करो कॉंसोनेंट 6 कैसे मिल गए तुम्हें बाकी लोग बेचो जल्दी जल्दी येस अब ठीक है गुद्भूद गुद्भूद पाथ वेरी गुद्भूद गुद्भूद शिवम शर्मा गलत अरे इंजी नी करें तुमने तानिया पुरा करो कॉश्शन इनकम्प्लीट है हर्षित मिक्तल हर्षित मिक्तल ये एट गलत हर्षित मिक्तल गलत एट फैक्टोरियल कैसे आया क्या आप आठ को अरेंज कर रहे थे तीजस्वनी बिटा करेक्ट मिशिता जैन करेक्ट तानिया तिवारी तानिया गलत है अनुष्का बिटा बिल्कुल सही अनुष्का बिल्कुल सही है हरशेच सही है मेने अजुगो और सही है पटा झाल कावे बिटा गलत अधे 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 तो तुमने के लेटर सलेक्ट कर लिये बट उनको अरेंज भी जो करना है अमीशी बिटा आज इन अभी चेक करेंगे अमीशी बच्चे सब्सक्राइब करा है आप पी का यूज मत करा करो आपको फिर एंट्रेंस में रिकत आज यह बच्चे फोटो जादा लगा दि तुमने शिक्स ट्रेक्टोरिल कैसे लिया है दुशाशन तुम्हारे चैनले के पांच लेटर है अधे माइंड में हो गया तो नंबर भी माइंड में ले ले ना बच्चे कह रहे हैं अधे माइंड में हो गया यह सही है डॉर्टर पाइफ सीटी सही है भव्या पूरा निकालो चलो ठीक है सही है गुड क्या रॉंग है बता दीजिए देखो बटा आपने पहले तीन मैंसे पांच निकाल दिये पहली गलती तो यह वाविल टोटल तीन है तो तुम्हें तीन मैंसे दो तो वाविल निकालने हैं और पांच मैंसे तीन निकालने हैं तुमने तीन मैंसे पांच कर दिया वाविल फिर उनको अरेंज करना है इंटू फाइफ एक्टोरियल अभी तो कर रहा था इंवल्यूट वाला कॉश्चन ही तो है यह तो इसमें आ पांच कॉंसोनेंट में से तीन कॉंसोनेंट निकालो तो टोटल कितने निकल के आ गए टोटल दुमाई पास दो और तीन लेटर आ गए आप क्या करो एंड बार में इनको अरेंज कर दो जिससे की वर्ड बन जाएं उर्जा अरेंज नहीं करा नहीं करा गलती हो गई बेटा अरेंज नहीं करोगे तो वर्ड कैसे मनेंगे अरेंज नहीं करोगे अरेंज नहीं करेंगे अरेंगे इसाम करणा विजान कर अरेंगे अबंगे प्रिव अब पर बेटा पी का यूज मैने ने मना करायान मना कराया फ्रीपिन नीचे लिखा जाएगा, ना कोई भी रिपीट, नै अगर कोई लेटर रिपीट होता है, तो उसे डिवाइड कर दिया जाएगा, उसे डिवाइड करा जाएगा arrangement में जाने के बाद, ठीक है, तो वो question भी आएगा, वो सबसे difficult question होगा, जिसमें selection, arrangement, और repetition तीनों ही लगेंगे, ठीक है बच्चो, अगर कोई ऐसा question आता है, जिसमें तीनों लग रहे हैं, तो वो one of the difficult question होगा, लेकिन तुम सोच रहे हो, this is very, very good. Mississippi वाला भी नहीं है, बटा हो. तानल भी नहीं है, जैसीम latte देखो हो, यह question बिलकुन से मैं जो पिछला वाला करा है, बिल्कुल सेम कोश्चन है अगर ये नहीं हुआ तो समझ लो कि तुम्हे समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हे समझ में लो कि तुम्हे समझ लो कि तुम्हे समझ में नहीं हुआ पार्थ बोट बड़िया विटा वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड झाल पहली लुचा को शीवैन नौचोड पमेह आ पूरर अनुचक पर्डाइब Junga साबस्किर्द शिवैन विट ऻृथ बडिया घ्ट्रीघ अंश गॉर्ड वेरी गुट बिटा शिवम शर्माजी इस्टिल वेरी गलत वेरी गलत बहुत गलत अग्वी ने अनुष बिटा मने देख लिया प्रगति आपका करेक्ट विटा चेंग मुष्टा सही है तेजस्वनी बिटा सही है बट पहली लाइन में ही फोर फेक्टर लगाना था आपको बिल्कु सही है भव्या शाबाश शिवम तुमने सलेक्ट करें बस तुमने वर्ट्स बनाए ही नहीं अभी तक आपने अभी तक वर्ट्स नहीं बनाए झाल हाँ जी बाकी बताओ इतने बच्चे थे क्या है ये बाकी सूजे लेंड पारटी कहा ही है ये जिस जिसका आंसर नहीं आरा मैंसे आटा आरा हूँ भी आदित्तर आठ और आठ और कोई आंसर नहीं आ तुम्हारा अभी रेखता हूँ जी जिसके आंसर नहीं आए यतिन शर्मा कोई जर्वत नहीं तुम्हें यहां पर यश कोई आंसर नहीं आया दूसरे यश का भी आंसर नहीं आया हटाओ इनको सुजल कोई आंसर नहीं जिया जब तुम्हें काम नहीं करना तुम्हें यहां पर बैठे क्यों हो मिनाक्षी हटो यहां पर से क्रेश अरोडा चलो जी भानू जाओ और को ने सक्षम बस अब तुम मज़े से बैठो हम कराते हैं कुश्चन और किस किसका नहीं आया अंसर नहीं अब मत करो आंसर हां लक्षे भी है सही बात है लक्षे का भी आंसर नहीं आया है लक्षे क्लास में ही नहीं बिटा आंसर तब आएगा उसका नेक्स्ट कॉश्चन देखो आजी यह देखो सेवन कॉश्चन है टाइम करोगे बारे कॉश्चन है अब देखो बारे कॉश्चन है यह करेंगे 52 कार्ड में से 5 कार्ड आपने निकाले और एक किंग होना चाहिए बॉक्स मेटेड से भी हो जाते हैं बिटा लेकिन सेलेक्शन कहा हो जाता है परमूचेशन वाले कॉश्चन बॉक्स मेटेड से भी हो जाते हैं झाले कॉश्चन वाले कॉश्चन है देखो आपके पास 52 कार्ड है ठीक है मीशी ओके बिटा विल्कु साही अब इन 52 कार्ड में से किंग कितने है 4 और जो किंग नहीं है वो कितने है 48 अब आपको एक तो किंग चाहिए एक तो आपने किंग ले लिया एंड टोटल पांच कार्ड चाहिए तो पांच कार्ड के इसाफ से आप क्या करोगे बाकी चार यहां से निकाल दिए बात खतम बहुत बढ़िया अभी चैक करते हैं सबको बव्या गोड़ बिटा उल्टा लिग दिया बव्या वन सी फाइव लिग दिया आपने ये दूसर सब्सक्राइब करोगे आपका करेक्ट इविटर पाथ गोड शूजल तुम्हें एंट्री कैसे मिल गी इसमें तो बद हमने उसमें डाल दिया था वेटिंग में मिनाक्ष्टी अब करो तुम जोइन आगे समय में? कुश्चन समय में आया कि नहीं आया? यह अगे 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 एक मट बिटा अभी भव्या चेक करते हैं आप आप अगे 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 हर ंगे छौट अगे डिखो आपके पास में 8 होते हैं किं तो आपने एक कर लि आ किए घथा अब 5 काड़ शीये तो आपने काहतने चाल ली बादि हां से यहां तक नहीं छोड़ सकते, solve करके करना है, बीटा, पूरा solve करना है, solve करना जरूरी है, बिल्कुल बहुत जरूरी है चलो, आज का इतना ही काम करेंगे